Hello everyone, good morning, welcome to our YouTube channel Akanksha GS Hub. आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 22 जुलाई का करंट अफेयर। 22 जुलाई से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं वो देखेंगे और उससे जुड़े फैक्ट देखेंगे। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सशक्त महिला ऋण योजना शुरू की है? तो सशक्त महिला ऋण योजना शुरू की है हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू। इसका राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश। ये योजना महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए, अगर वो महिलाएं अपना रोजगार या उद्योग स्थापित करना चाहती हैं तो उसके लिए है ये योजना, सशक्त महिला ऋण योजना। अब हिमाचल प्रदेश, तो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला और यहाँ के चीफ मिनिस्टर है सुखविंदर सिंह सुक्खू और यहाँ के गवर्नर है शिव प्रताप शुक्ल। अब हम हिमाचल प्रदेश के बारे में इंपॉर्टेंट देखते हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार ने IT विभाग का नाम बदलकर डिजिटल प्रौद्योगिकी विभाग किया है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने नशीली दवाओं के खतरे से निपटने के लिए विशेष टास्क फोर्स का गठन किया है। हिमाचल प्रदेश ने दूध प्रसंस्करण इकाई स्थापित करने के लिए एनडीडीबी के साथ साझेदारी की है। Himachal Pradesh green hydrogen policy तैयार करेगा। एचपीसीएल हिमाचल प्रदेश में 500 करोड़ की लागत से एथेनॉल प्लांट स्थापित करेगा। तो ये हिमाचल प्रदेश के बारे में इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट मिलेगी? तो देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट मिलेगी गुजरात को। इसका राइट आंसर है गुजरात। गुजरात को मिलेगी तो गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर और यहाँ के चीफ मिनिस्टर है भूपेंद्र भाई पटेल और यहाँ के गवर्नर आचार्य देवव्रत। अब हम देखते हैं इंपॉर्टेंट गुजरात के बारे में। जी ट्वेंटी वित्त और सेंट्रल बैंक प्रतिनिधि की बैठक गांधीनगर में हुई। बीओआई ने gift city IFC banking unit का उद्घाटन किया है। तीसरा व्यापार निवेश कार्य समूह की बैठक केवड़िया में ही हुआ है। अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना का पायलट प्रोजेक्ट गुजरात में लॉन्च हुआ है। गुजरात सरकार ने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत बीमा की है। तो ये गुजरात के बारे में इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इस किसने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार पुरस्कार जीता है? तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जीता है मोक्ष राय। ये सात वर्षीय छात्रा है, इन्होंने जीता है। ये ये एक भारतीय मूल की हैं और ये सात वर्ष की है, स्कूल में पढ़ती हैं अभी ये। पर्यावरण मदद के लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है। अब ब्रिटिश तो हम लोग पुरस्कार देखते हैं। ब्रिटिश राष्ट्रीय पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार शेखर कपूर ने जीता है। लालियान जुआला झांगटे ने A I F A I F F पुरस्कार फुटबॉलर ऑफ the year पुरस्कार पुरस्कार जीता है। प्रतिष्ठित पेन पिंटर पुरस्कार 2023 माइकल रोशेन को सम्मानित किया गया है। प्रिया ए प्रिया ए एस साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 मिला है। प्रिया ए एस को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 मिला है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य कौन सा राज्य दिसंबर अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य सरकार दिसंबर 2023 तक जरूरतमंद परिवारों को मुफ्त चीनी उपलब्ध कराएगी? तो दिल्ली राज्य सरकार 2023 तक जरूरतमंद परिवारों को मुफ्त चीनी उपलब्ध कराएगी। दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। अब दिल्ली तो इम्पोर्टेंट देखते हैं। एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे अच्छे और स्वास्थ्य हवाई अड्डे के रूप में दिल्ली हवाई अड्डा घोषित हुआ है। पूसा कृषि विज्ञान मेले का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। साड़ी महोत्सव विरासत नई दिल्ली में शुरुआत हुआ है। सरस फूड फेस्टिवल 2022 का उद्घाटन नई दिल्ली में हुआ है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा पोषण उत्सव का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। एशियन वस्त्र सम्मेलन का नौवां संस्करण नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। दिल्ली के उपराज्यपाल ने कम्युनिटी पुलिस वी केयर शुरू की है। तो दिल्ली के उपराज्यपाल ने कम्युनिटी पुलिसिंग पहल वी केयर शुरू की है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने फीफा महिला विश्व कप 2023 के लिए टीवी अधिकार हासिल किया है? तो फीफा महिला विश्व कप 2023 के लिए टीवी अधिकार हासिल किया है डीडी स्पोर्ट्स ने। इसका राइट आंसर है डीडी स्पोर्ट्स से। अब फीफा महिला विश्व कप ये हो रहा है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, इसकी मेजबानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड कर रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हॉकी एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का शुभंकर बोमन का अनावरण किया गया, ये कहाँ पे किया गया है? तो ये किया गया है चेन्नई में। इसका राइट आंसर है चेन्नई। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है? तो भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है रविंद्र वसंटू को। इसका राइट आंसर है रविंद्र वसंटू। अब हम लोग इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट देखते हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है। यूपी विद्युत नियामक आयोग का अध्यक्ष अरविंद कुमार को नियुक्त किया गया है। चंद्रयान थ्री के डायरेक्टर वी वीर मुथुवेल थे। आईटीसी लिमिटेड के चेयरमैन और प्रबंधक निदेशक संजीव पुरी को नियुक्त किया गया। माइक्रोसॉफ्ट इंडिया की प्रबंध निदेशक इरीना घोष बनी। रूबी सिन्हा ने को ब्रिक्स सीसीआई महिला वर्टिकल का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। दिल्ली विद्युत नियामक आयोग का अध्यक्ष उमेश कुमार को नियुक्त किया गया है। आरबीआई के नए deputy governor S Janaki Raman बने। इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड के नए एमडी कमल किशोर बने हैं। एनसीसी के उप महानिदेशक का पदभार बीएम रेड्डी ने संभाला है। अनुराग वर्मा पंजाब के नए मुख्य सचिव बने हैं। प्रवीण के श्रीवास्तव ने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है। बर्मिंघम के पहले भारतीय मूल के लॉर्ड मेयर चमन लाल चुने गए हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन का बाहरी लेखा परीक्षक गिरीश चंद्र मुर्मू को चुना गया। यूआईडीएआई के नए सीईओ अमित अग्रवाल बने। बीएसएफ का नया डीजी नितिन अग्रवाल को नियुक्त किया गया है। कर्नाटक बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में श्री कृष्ण हरिहर शर्मा को नियुक्त किया गया। एनटीए के नए महानिदेशक सुबोध कुमार बने हैं। नए स्वास्थ्य सचिव के रूप में सुधांत पंत नियुक्त हुए। एनएचपीसी के डायरेक्टर के रूप में उत्तम लाल नियुक्त किए गए हैं। यूके ने जैन मैरियट को पाकिस, पाकिस्तान में पहली महिला दूत के रूप में नियुक्त किया है। आर दिनेश को 2023-24 के लिए सीआईआई अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है। सुमन शर्मा ने यूपीएससी सदस्य के रूप में शपथ ली है। Internet and mobile association of India के नए चेयरमैन हर्ष जैन बने हैं। यस बैद्यनाथ बैद्यनाथ को मद्रास उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर के गोविंदराज को चुना गया है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने अमृत महोत्सव एफडी योजना शुरू की है? तो अमृत महोत्सव एफडी योजना शुरू की आईडीबीआई बैंक ने। इसका राइट आंसर है आईडीबीआई बैंक। आईडीबीआई बैंक की स्थापना 1964 में होती है, 1964 में। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में और इसके प्रेजेंट टाइम पे chairperson M R M R Kumar. और ये अमृत महोत्सव एफडी योजना है, इसमें वरिष्ठ नागरिक और युवाओं के लिए अलग-अलग ब्याज दर की व्यवस्था की गई इस योजना के तहत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे रेलवे सुरक्षा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो रेलवे सुरक्षा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है मनोज यादव को। ये हरियाणा के पूर्व डीजीपी रह चुके हैं मनोज यादव, इन्हें ही अभी रेलवे सुरक्षा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। अब हम लोग देखते हैं इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट। लिथा-, लिथुआनिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में देवेश उत्तम को चुना गया है। एशिया ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष शेख तलाल बने हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक सेवा केंद्र प्राधिकरण के अध्यक्ष राजा रमन बने हैं। पेरिस में बैस्टिल डे परेड में भारतीय वायुसेना दल की कमान संभाली थी सिंधु रेड्डी ने। 14 जुलाई को हुआ था बैस्टिल डे परेड। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया? भारत ने किया है और जापान ने। इसका राइट आंसर है जापान। अब जापान ने किया है तो जापान की कैपिटल है टोक्यो और यहाँ, यहाँ की करेंसी येन और यहाँ के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर है फूमियो किशिदा। अब हम जापान के बारे में इंपॉर्टेंट देखते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने हिरोशिमा में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया। जापान ने भारत के डिजिटल भुगतान प्रणाली यूपीआई को अपनाने की इच्छा जताई है। जापान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने देश की पहली गर्भपात गोली को मंजूरी दी है। जापान का कमर्शियल लूनर लैंडर चांद पर असफल लैंडिंग के बाद गुम हो गया। जापान ने भूटान के छात्रों के लिए चिकित्सा छात्रवृत्ति पेश की है। भारतीय नौसेना द्वारा द्विपक्षीय भारत जापान समुद्री अभ्यास जिमेक्स का सातवां संस्करण विशाखापट्टनम में आयोजित किया गया है। तो यह जापान के बारे में इंपॉर्टेंट था। और 22 जुलाई से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने करा दिया और उससे जुड़े फैक्ट भी बता दिया। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगी तो आप लोग चैनल को शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you everyone.